उम्सवराष्ट्रे स्वमनाथम्च श्रीशेले मलिकार्जनम् उज्जन्याम महाकाल उम्कारम मलेश्वर्म् परल्याम बैदनाथम्च डागिन्यामी मशंगर्म् सेदुमन्देदुरामेशम् नागेशम् दारुखावणे वारणस्याम् तुष्वेशं त्रम्मगं घौदमी थटे हिमाले तुगेदारं उज्जमेशंत शिवाले एतानि जोद लिंगानी सायं प्राता पढ़िन्नरा सब्त जन्म ग्रतन पापं स्मर्णे नविनश्यति ओम् नमः शिवाय नमश्कार, स्वागत है आपका आचारेवानी में, मैं आचारे डॉक्टर विक्रमादी थे आपके साथ हूँ और आज हम उपस्तिते हैं आपके समख्ष आचारेवानी चैनल के माध्यम से मीन राशी वालों के लिए सूर्य का परिवर्तन क्या कुछ करने वाला है आपके लिए देखिए हर ग्रह का परिवर्तन कुछ ना कुछ तो करता ही है कुछ ना कुछ प्रभाव उत्पन्न करता है कहागे न, every action has a similar reaction हर action का कुछ ना कुछ प्रभाव होता ही है चाहे एक प्रता भी लाता है, उसका कुछ ना कुछ प्रभाव पड़ेगा ऐसा हो इसका की कुछ action का reaction ना हो वो reaction जो है, वो शुब हो, यह कल्यानकारी है लेकिन, जोतिश विज्ञान के माध्यम से बड़े सुंदर तरीके से यह है, हर reaction को आप सुंदर बना सकते हैं लाब मैं बना सकते हैं बुद्धी के दुवारा उपाये के दुवारा ज्ञान के दुवारा यही मानव बुद्धी का चमतकार है आज हम बताने जा रहा है मीन राशीवालों के लिए क्या कुछ होने के योग है इस परिवर्तन से ग्रह दिश्टिकोन से वैसे हमने बहुत सारे वीडियो आपके समय समय बताए है और ग्रह दिश्टिकोन से इस वक्त समय आपका बड़ा अच्छा चल रहा है मीन राशी वालों आपका स्टेटिक ग्राफ ग्रोथ हमें प्रतक्ष रूप से दिखाई देती है और जो सूर्य का परिवर्तन व्रशब राशी में हुआ है वो जो सूचना दे रहा है कि 15 तारिक को 11 बच के 58 मिनट पर सूर्य मेश से निकलकर व्रशब राशी में जाएंगे और करीब करीब 30 दिन देखिए सूर्य का परिवर्तन एक निधारित गती से चलता है वो हर रोज एक अन्ष चलने ही है सूर्य प्रतक्ष देवता है नित्य पति हमें दर्शन देते हैं चाहे कोई चाहे कोई ना चाहे चाहे उनके प्रतिशधा रखे कोई चाहे उनका ना शधधा रखे प्रगृति के अनुसार से वो अपने सिध्धांत को अवेरल करतेstalते हैं अवेरल अपने करतव्वे का पालन करते रहते हैं तो इसलिए हमारे भारत्य संस्किती में उनको प्रतक्ष देवता की संग्या, सूर्य नारायन के रूप में हम उनकी प्रतिष्ठा करके उनकी पूजा करते हैं, अराधना करते हैं और उनसे संसार के कल्यान की कामना करते हैं और वो अवश्य आशिरवाद प्रदान करते हैं सूरे के प्रताप से ही संसार की रचना है, यदि सूरे ना हो तो ये संसार का कोई औचितर रहे का ही नहीं परिकलप ना कर सकते हैं कि कि जी सूरे ना हो तो क्या होगा? सब कुछ सवाप्त तो इसलिए विज्ञान भी इस बात को मानता है वो तो सूरे के निदा आयू करते हैं तो भारती संस्क्रती में जोतिश विज्ञान में हर चीज़ को बहुत सुन्दा तरीके से वर्नित किया गया है खैर आप समझ लें कि आपके लिए क्या होने के योग है तो आप एक बात समझें कि ये सूरे का परिवरतन आपके लिए बहुत शुब है विशेश कई शेत्रों के साब से सूरे आपके शष्ठेश हैं आपकी राशी के नुसा से शष्ठेश होकर तिरतिय भाव में पदारपन वो कर रहे हैं और वो दिखाता है तिरतिय भाव में विशेश तोर पर जो सबसे पहले बच्चों की बात कर लेते हैं छोटे से लेगा फिर बड़े तरफ चलेगे तो बच्चों के लिए खास तोर पर जो शिक्षा के शेत्र में हैं उनके लिए बहुत अच्छा ग्रोथ का पिरिड है यह तोड़ी सी और मेहनत कर लेना तो बहुत बड़े आदमी बनने के लिए रास्ता बन सकता है बहुत सारे लोगे कॉम्पिटिटर एक्जाम चल रहे होंगे इस वक्त तो आप समझ लो मीन दाशी वालो यह समय आपके लिए बहुत ऑपर्चुनूटी से भरा हुआ है हमें दिखा रहा है एक ग्रह है कि आपकी सास, आपके अदम में उत सास आप बहुत बड़ा काम करने वाले हो तो हम तो और बूस करने का प्रयास कर रहे है कि बहुत अच्छे लगने से काम कर रहे हो तो बहुत बढ़िया गुरोध का योग है के योग बनते दिखाई दे रहे हैं क्यों? क्योंकि सूर्य महां बैठकर आपके धर्म को भी देख रहा है तो धन का सवधुपयोग दान से भी तो दान पुन्ने करकर उसका लाब अच्छे प्रकासे ले सकते हैं यह साफसतो तौर पे दिखाई देता है यानि ऐसे में धनलाब होने के पूर्ण योग बनते दिखाई दे रहे हैं हमें आपकी राशी के रूशार से धनलाब के पूर्ण चांसे हैं आप केवल अपने मंगल को प्रशिस्ट करने का प्रयास करें मंगल पंचम में बैठकर चलाश टक योग शनी के साथ बरा रहा है वो थोड़ा कश दे सकता है अपने सामर्थ पूर्ण लगातार लगे रहे हिम्मत को मतूर्ण देना है मंगल लगातार प्रयास करेगा कि मैं तोड़ दू हिम्मत आने वाले जो मंगल का प्रभाव जो है वो यहाँ पर विशेशतर पर काफी दिन तक है अभी 50 दिन तक मंगल अभी 10 तारी को बदला था 10 विशेशतर पर मैं को 30 जून तक यहां रहेगा सूरे के शुप प्रभाव में थोड़ी कमी दाता दिखाई दे रहा है तो अपने सामर्त हिम्मत को बनाये रखो हन्वान चलिसा का नित्यपती पाठ करो वो बहुत जरूरी है ग्रह दिष्टी कौन से धन युक्त होगे धन युक्त बनने की चांसे दिखाते है आपके सदकर्मों से आपको लाप्टाप्ती की दिखाई देते है तो धर्म परायन रहना धर्न का सदुपयोक अवश्चे दान पुन्यवे करने का दिप्रयास करोगे तो अवश्चे आपके जीवन में लाप्राप्ती के योग बन सकते हैं जो लोग प्रवकता हैं जो लोग खासतोर पर lecture यानि वाणी से वैपार करते हैं वाणी का काम करते हैं उनके लिए बहुत अच्छा impression जमाने का समय दिखाई देता है उनकी वाणी से उनके बौल्चाल से उनके व्यक्तित्तों से बहुत बढ़िया से लाप्राप्ति के योग बनते दिखाई दिने आपके प्राक्रम में कोई कमी नहीं आएगी लेकिन मंगल खराब है मुझे वो दिखाई दिता है कि वो आपको कहीं परिशानी कर सकता है एक बात ध्यान रखना है कई पराक्रम जो होता है वो गलत तरफ भी चला जाता है काम की प्रवित्ती भी थोड़ी ज़्यादा प्रवोक हो सकती है यानि विलासिता थोड़ी सी एग्रिसिवनेस एग्रिसिव हो सकती है जब शक्ति बड़ी हुई होती है न तो शक्ति का उपर की तरफ ले जाना तो फोड़ा मुश्किल है आता है अधुनार्ग में तो बहुत जल्दी से निकल जाती शक्ति और वो हो गई तो फिर फाइदा नहीं होगा तो कोशिश करें हमने संजहाने के तौर पे आपको इस बात को रखने का प्रयास किया है तो थोड़ा ध्यान रखते हुए कारिखेजगा मैंने का प्राक्रम अछा रहेगा लेकिन मंगल प्राक्रम को तोड़ रहा है तो वो कहीं न कहीं नेगिटिव प्रभावात्मन कर सकता है जब जब धूड़े सी जो ततसत रहतें लक्ष प्रापती करने के लिए एक लिवल है कि पानी जो गरम होगा वो 100 डिग्री पर ही जाके गरम होगा लेकिन 100 डिग्री में आने के लिए उसको उतनी उर्जा चाहिए यदि उर्जा में मंगल ने आपकी थोड़ी कमी कर दी है तो कि आपे बैठे मंगल शीर्ण है शड़ाश्टक यूग बना रहे हैं तब वह frustration उत्मन कर सकता है और वो क्रोधी बना सकता है आपको तो उस क्रोधी से आवेश से आपको बचना है देखिए जो वेक्ति अपनी क्रोधागनी को positive तरफ लगा देते हैं वो तो देवता बन जाते हैं और जो क्रोधागनी पर के अनुसार बै जाते हैं तो अपनी शक्ति को क्रोधागनी को कंट्रोल करते हुए अपनी शक्ति को positive यूज में करने का प्रयास कीजिए उसको यानि uncontrollable मत बनाएगा इस बात का ध्यान रखने का आपको प्रयास करना चाहिए देखिए एक बात गिरह दिखाई दे रहा है थोड़ा सा आजकल आपकी राशी के अनुसा से हमें एक बात पताने का प्रयास करते हैं आजकल कानों का बहुत ज़्यादा विश्चत तर पे उप्योग होता है ये और फोन्स और ये और वो देखे पुरानी कहावत है नाक में उंगली, कान में उंगली, मत कर, मत कर, मत कर इस बात का ध्यान लखेगा कि यहां ग्रह दिखा रहे हैं कि करन समंदि द्रोग थोड़े से आपको परिषान कर सकते हैं इस बात पर ध्यान लखने का प्रयास कीजगा ग्रह दिखा रहे हैं कि इस वक्त आपको विशेष्ट और पर बंधू बांधव भाईयों का पाटनरों का थोड़ा ध्यान रखने का प्रयास कीजगा वो थोड़ा से आपसे मनमुटाव हलकिसी आपकी कोई बात आपके आवेश से मैंने कहाना एनरजी थोड़ी जादा रहेगी और मंगल खराब चल रहा है और वो आपकी थोड़ी सी कोई बात से उनको लग सकती है और वहाँ पर थोड़ा सा कष्ट होने के योग दिखाई देत है बाहर बाले तो आएंगे खाग भी चल देंगे चरसी भाई किसके दम लगाया किसके लेकिन जो मजाद होता है वहीं बंदु भांदव घर वाले जो हैं उनके साथ ही होता है और वहाँ थोड़ी सी शिष्टा चार कार रखते हुए अधी प्राक्रमी होकर अपने उत्साह में समय अच्छा है लेकिन अधी उत्साह में कई बात थोड़ी सी गलती और वो कष्ट देज़ेती इस बात का ध्यान रखते हुए कदी काम कर लेंगे तो हमने आपको अपना समझा इसलिए हम बताने का प्रयास कर रहे हैं इस समय में आपका ऐसे आर्ट की तरफ जोतिश की तरफ और खास तोर पर कलाओं की तरफ पराविद्याओं की तरफ आपका रुजहान बहुत ज़्यादा हो सकता है इन सब समय में घ्यान प्राप्ट करने के लिए आपका प्रभाव को खतम कर सकता है उससे बचते हुए कारे करने की जरूरत है अब प्रभाव उठता है कि उपाय क्या किया जाए देखिए शनी महारा जो सूरे है यहाँ पर आपके खास्तों में धर्म को देख रहे है धन का सदुपयोग करने का आपको मौका है ऐसे में सदुपयोग करने का प्रयास कीज़े जो फृतीय भाव है मैं कहूंगा पूजा पाठ यग्य का भाव माना जाता है इसके अंदर तो कोशिशी कीजے यग्य गायत्री का यग्य सबस्रिष्ट है सूरे को जल देना सबस्रिष्ट है गायत्री का यग्य कीजे, गायत्री के देवता कोन है, सावित्री विद्या के अंतर गायत्री आती है, और वहाँ देवता सूर्य माने जाते हैं उनके, तो गायत्री का नित्यपति जप, गायत्री का यग्य, आप अवक्षि करने का प्रयास करें, देखिए, बहुत बढ़िय कल्यान का योग बनेगा और मैं आशा करता हूँ आप भी उसका पुर्भाव ले सकते हैं और हमने इस चैनल के मात्य हमसे हम दिली में विवेकानन योग आश्रम में हमारा आश्रम यग्यप्रधान आश्रम है भारतिय संस्किती यग्यप्रधान संस्किती है आजकल कुछ लोगों ने पता नहीं कहां से भ्रांती उत्पन कर दिया कि आरे समाजी वाले ही यग्य करते हैं आरे सनातन आरे समाज तो अब आया डेट सो साल में सनातनी यग्य ववस्ता तो अनादी काल से वेद विदोग तो धर्म तो सनातनी है उसका एक भाग लेकर आरे समाजी में लोगों ने इस प्रात को अच्छा रखा कि यग्य रख लिया तो इसका कतई यह अर्थनी है कि सनातनी हो में यग्य सनातन यग्य से भरा पड़ा है अथर यजुरुवेद जो है वो यग्य तो वेद ही है यजुरुवेद यग्य पठान वेद है और हमारे यहां सबसे लेकिन हमारी संस्किती में आज हमारे बंदिरों में यग्य बंद हो गया हमारे पंडित जो हम आप रख रहे हैं मंदिरों में वो यग्य करना जानते ही नहीं बहुत सारे लोगों में ऐसा हो गया है क्योंकि मंदर के विवस्था पक आप लोग है और आप वहाँ ऐसे लोगों को रख देते हैं कि जो पंडित पर आजीवी के चला लिजए कैसे चलाएगा वो पंडित आजीवी कहां उसको देने के लिए क्यों नहीं आएगा वो पंडित आपके लिए और जितना बढ़िया हम धर्म के ज्याता को वहां रखेंगे वो बहुत बढ़िया काम करेंगा तो इस बात को समस्ति हुए कारे करने खेर आपकी मीन राशी की समय में बात करें तो मैं आपको समझा रहता है कि गायत्री का यगे इस वक्त करना गायत्री मंत्र का पार्ट करना रहती का अनुष्ठान करना आपके भागे को उन्नती करने वाला है समय का लाब लीजिए ये समय भागे उद्री करने वाला है आपके लिए और बहुत बढ़िया तरीके से गायत्री का जब करें हमारे विवार को बड़ा गायत्री एक किया जाता है और गायत्री के मंतर से आउती प्रदान की जाती है और गायत्री बहुत चमतकारी विज्ञान है भारती सस्कीति का और इतना जबरदस गायत्री का चमतकार है कि क्या नहीं किया ज़कता कौन सी वनो कामना ऐसी है जो गायत्री के मंत्र से यग्य से गायत्री के अनुष्ठान से सवालाग मंत्री के जब से पूर नहीं हो सकती हमने ऐसे ऐसे अनुष्ठान देखे गायत्री का पुरुष्चरन 24 लाग गायत्री का जब करकर उसका तशान यग्य करकर उसका अनुष्ठान किया क्या किसी की शादी में बाधा उत्पन हो रही थी गायत्री का पुरुष्चरन करवाया और बिल्कुल देखें वो कैसे अनुष्ठान की पूर्टी इसकी साथ-साथ जन कल्यान का माध्यमद है एक तो वेक्ति ऐसे आश्रम पर आते हैं कि कुछी दिन बाध आते हैं जो भी किते समस्थरा आती है मुझे गायत्री का पुरुष्चरन कराना है और चमत्कार ऐसा है कि वो जो करा के जाते हैं वो उस लक्ष को पूर्ती कर लेते हैं ये मंत्र का चमत्कार है शुद्ब तरीके से करने का चमत्कार है तो आप भी मंत्र वही हैं, पद्धती ठीक है, लेकिन करने वाले यदि ठीक हों, तो चमतकार उपस्तित कर सकते हैं, तो हमने आपकी राशी के अनुसार समझाने का प्रयास किया, रविवार को, आप सब लोग विवेकानन योग आश्रम में यगे में तो कम से कम आया करें, हर रविवार को हमारे आश्रम पे जो बड़ा यगे होता है, सामुई की एक वैस्तो हर रोज, आठ घंटे यगे होता है, रविवार को उस यगे में सब लोग सम्मिलित हो सकते हैं, सुबह आठ बहे से लेकर दस बजे के बीच में, यह विवेकानन योग आश्रम दिल्ली खु नहीं को सम्मिलित हैं, सपने ज विवेकानन ये ये विनिता घंटी यह मेंदे बीचे ऑफन एडिवारा कुने खानार हैं, मुऍट थे खatiques यह विवेकान вам zor こरे कि टे ख़िया ओसते हैं, कर दे एने बालोंाश सम्मिलित हैं, ओ recognizing कि खो कर देंदिकान वार घंजा ते हुँ,